परिश्रम पेरडाइस अपने सपनों को पूरा कीजिए अपने बजेट में पता रामनगर के पास जस्वाडी रोट खटबा प्श्रम परन्टाने कीजिए अपने बज़ेट एंटों खांघ्र में पुषट अंसे और ही तोलों है जरोन किसेख बाति हमामन। यह परिषट इनसे को खोणों के 250 किजिएवा नंथे वह दिए बाखी जो लोगे भीज़ आप उजड़ेता है योगी आपको दढ़ाएगा एक शालोग सब्बार लेगे निकाएगा और ये शब्वीस कोड़ वाले संजय अधरवाल कंदेश कोड़ेता है और पुर्मी कोड़ेता है ये भी रही है है अधर ये लिए इस चुछे सब्सक्राइब जी कि तरफ से जोबीपाच रहोंगे वो अपना नाम दे आपर और अधर श्रवा शुछे है तो उसको अदम इस होट शुछे है तो इसके लाव नहीं रहती है यहां भी हम जन्द सामान्य आये थे अपनी बात रखने के लिए भक्त लोग हम आये थे आखिरकार यहां भी ट्रस्ट वालों की ही चली है कि और पाट पाट लोग बेटिंगे और कोई बात्चीद करेंगे कोई डिसीजन देंगे भक्तों की नहीं सुनी जारे इस खंडवा ज को बाहर क्यों किया जा रहा है मीडिया को बाहर क्यों किया जा रहा है जो जो आधिके प्रश्ट की चल रही है बाकी बगतों की कोई कोई कदर नहीं है जी कहें मैं राजेद्र पाराशारू यहाँ पे करीब 25 से 27 साल से पत्रगारिता कर रहा हूँ खंडवा में दादा जी का मंदिर बनना चाहिए इस संबन में एक महतुपूर्ण बैठक हो रही है जिसमें भक्त लोग भी और ट्राश्ट वाले छोटे सरकार और पटेल समीती तदा दूसरे अन्य सभी लोग आये थे और सभी लोगों को यहाँ पर प्रशाशन के सानित में मेटिंग करना था लेकिन पत्रकारों को भी मीडिया को भी जब सारवजेनिक बैठक है तो इसमें पत्रकारों को बाहर करने की या और लोगों को बाहर करने की केवल पांच पांच लोगों को बैठने की क्या जरूरत ह जबकि यहाँ पर सांसद है, सारवजनिक मतलब प्रतिने दिये हैं, विधायक है, जिला बंचा है, तद्यक है, महापौर है, कलेक्टर है, सबी लोग बैटे हुए हैं, तो इनमें आपस में समनवय बनने के बजाए और बिगाडने की कोशिश की जा रही है, तो यह उचित नह मैं राजेंदर पाराशर हूँ, वरिष्ट पात्रकार हूँ यहाँ पर, और यह मुद्दा सारवजनिक है, ना कोई राजनेतिक है, ना किसी तरह का है, दादा जी का मंदिर बनना चाहिए, कैसा भी बनने बनना चाहिए, बस इस पक्ष में सभी लोग है। पता रामदगर के पास जस्वाडी रोड खटबाग। झाल ठामदगर के इस बनना चाहिए, ना कि आनिक है, ना किसी अख़ई जसाज में सभी है, बस जस्वाड़ खटबाग। झाल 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 झाल